हेलो एवरीवन, मैं अनुज कुमार सिंह बहुत बहुत स्वागत करता हूँ शिक्षा धाम में। बहुत सारे स्टूडेंट के डाउट आ रहे थे कि जो कोर्सेस दिल्ली यूनिवर्सिटी ने एस लॉन्च किए हैं उसमें से कुछ कोर्सेज के बारे में डिस्कस किया जाए। तो मैं आज आप सभी बच्चों के लिए जिन्होंने रिसेंटली 12th पास किया है, चाहे जो बच्चे ऑलरेडी फर्स्ट ईयर कर रहे हैं, तो हर एक कोर्स को मैं एक एक करके अलग अलग वीडियो में आपके साथ एक्सप्लेन करूंगा। आज मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा कि bba क्या हमें करना चाहिए और bba का क्या एलिजिबिलिटी रहेगा, क्या bba करने के बाद हमारे जॉब्स लग सकते हैं, bba में कितने पासिंग मार्क्स होने चाहिए, क्या-क्या सब्जेक्ट्स होंगे, ये सारी चीज़ों पे आज हम डिस्कस करने वाले हैं। तो पहली बात करते हैं सर, bba क्या होता है। bba हमारा बैचलर ऑफ बिजनेस एडमिनिस्ट्रेटिव। तो bba क्यों करना चाहिए और इसके क्या फ़ायदे हैं, हम उसकी बात करेंगे। तो bba क्यों करना चाहिए और उसके क्या फ़ायदे हैं, बहुत सिंपल सी और बेसिक सी चीज़ है। मान लेते हैं कि आपको डॉक्टर बनाया जाता है, आप डॉक्टर बनते हैं, तो डॉक्टर बनने के लिए पहले आपको एक प्रैक्टिस के लिए ट्रेनिंग पे भेजा जाता है, या आप सीए करते हैं तो आपको पहले ट्रेनिंग पे भेजा जाता है। तो bba के बाद जैसे हमारा एक bba कोर्स है यानी बिजनेस, इससे पहले जो होता था ना हमारा, अभी भी है एमबीए, मास्टर होना है हमें बिजनेस एडमिनिस्ट्रेटिव, बिजनेस एडमिनिस्ट्रेटिव में। तो बिजनेस का मतलब क्या है सर कि हम बिजनेस को कैसे रन करें, बिजनेस को रन करने के लिए उसमें मास्टरी करना है। और सर बिजनेस को रन करने की अगर मैं बात करूं तो बहुत सिंपल सी बात है कि बिजनेस को चलाने के लिए अलग-अलग बिजनेस, अब पहले क्या था भैया, दुकान खोलो और बिजनेस चल गई, अब ऐसा नहीं रह गया है। हर एक की फैक्टर, हर एक पॉइंट्स को देख के हमें बिजनेस करना पड़ता है। सेल्स देखना पड़ता है, सेल्स में भी इतने सारे प्रोडक्ट है, फाइनेंस देखने पड़ते हैं, फाइनेंस के बाद लेबर को भी देखना पड़ता है, लेबर भाग गई बिजनेस वैसे बंद हो जाएगा। तो इसलिए एमबीए ना मल्टीपल ऑप्शंस में होते हैं। मल्टीपल मतलब बहुत, इन्वेस्टमेंट में एमबीए हो जाता है हमारा, फाइनेंस में हो जाता है हमारा एमबीए, आईटी में हो जाता है हमारा एमबीए, और मैनी मोर, यानी हर किसी चीज़ में एमबीए होता है। तो डायरेक्टली जब हम एमबीए करते थे तो उससे पीछे हमें बैकएंड में कोई सपोर्ट नहीं रहता था। हमने सपोज करो एमबीए करा हमने फाइनेंस में, तो बिजनेस को पूरा मॉडल पहले हमें समझने में एक साल लग जाता है और समझने के बाद फिर एमबीए को अच्छे से हम ग्रैब कर पाते हैं, उसको सीख सकते हैं। जॉब की बात हम लास्ट में करेंगे, पहले समझ लेते हैं कि bba क्यों बना।
bba से क्या होता है कि आपको यहीं पे थोड़ी थोड़ी नॉलेज बिजनेस की मिल जाती है। देखो बिजनेस तो यहाँ पे कंप्लीट कर लिया तो बस यहाँ मास्टर एडमिनिस्ट्रेटिव, यहाँ भी एडमिनिस्ट्रेटिव का थोड़ा थोड़ा पार्ट मिल जाता है आपको। बिजनेस यहीं पे आपने कंप्लीट कर लिया, बस आगे मास्टरी करनी है। जैसे मैं कहूँ कि BCom के बाद एमकॉम आसान हो जाता है, क्योंकि BCom में काफी सारे सब्जेक्ट्स आप पढ़ लेते हो और एमकॉम के अंदर वही सब्जेक्ट्स आपके क्या होते हैं सर, वही सब्जेक्ट्स आपके रिपीट होते हैं, बस थोड़े से एडवांस आ जाते हैं। तो आप देखिएगा एमकॉम का ट्यूशन कोचिंग कुछ भी लेने जाएंगे तो जनरली नहीं मिलता है, क्योंकि बोलते हैं यार तुमने BCom में पढ़ा है तो एमकॉम में वही थोड़ा एडवांस है, खुद पढ़ो। सेम ऐसे एमबीए में बच्चे परेशान होते थे, तो इसलिए एक इससे कोई इससे पहले एक ऐसा कोर्स लेके आया गया जिसका नाम था bba बैचलर बिजनेस एडमिनिस्ट्रेटिव। इसमें क्या कहा करा गया कि हम आपको एमबीए, अगर आपका टारगेट है स्टार्टिंग से कि हमें आपको एमबीए ही करना है आपको, तो फिर उस केस में bba. हालांकि अब ऐसा नहीं कह सकते कि bba करने के बाद एमबीए मैंडेटरी है, ऐसा भी नहीं है। bba के पास भी बहुत सारे जॉब अपॉर्चुनिटी है। मेरे से अगर कोई पूछता है कि सर bba और b.com में क्या चूज करना चाहिए हमारे करियर अपॉर्चुनिटी को देख के, जो रिक्वायरमेंट है मार्केट के अंदर, तो मेरा जवाब होगा कि you have to choose BBA। आपको bba चूज करना चाहिए, इसमें आपके करियर ऑप्शंस ज़्यादा खुल जाते हैं आगे चल के। जिसको सीए सीएस वगैरह नहीं करना, मैं बिजनेस मैनेजमेंट लेवल की मैं बात करूँ तो इसके अंदर तो सर ये हमारा bba है। जॉब क्या है आगे हम आगे बात करेंगे। सबसे पहले हम बात करेंगे जो sol के अंदर, sol के अंदर जो भी आपके फॉर्म्स आए हैं, काफी बच्चे सोच रहे हैं क्या ले नहीं ले। थर्टी फर्स्ट अक्टूबर लास्ट डेट भी है, तो मैं एक बार बता देता हूं, और इसको चेंज करने का भी आपको ऑप्शन मिलेगा, जिन्होंने ले लिया है वो चेंज भी करवा सकते हैं, वो sol बिल्डिंग में कांटेक्ट करके और चेंज करवा सकते हैं। पहली बात करते हैं एलिजिबिलिटी। एलिजिबिलिटी जो du sol ने रखा है, इसके लिए कोई कट ऑफ नहीं निकलेगी। आप देख लीजिए गोल्डन अपॉर्चुनिटी, और I am sure के एक से दो साल के बाद इसकी कट ऑफ आने लग जाएगी, क्योंकि इतने बच्चे इसमें एनरोल हो जाएंगे। तो अगर मैं इसकी बात करूं तो सिंपल सी बात है, यहाँ पे क्या बोला है डीयू ने कि आपका इसका नाम देखिए, मैं इसको बैचलर बिजनेस एडमिन bba है, डीयू ने इसको आई एफ आई ए का नाम दे दिया है। एफ आई ए कह रहे हैं वो क्योंकि फाइनेंशियल के रिलेटेड है। इसमें मैं भी आपको जब सब्जेक्ट पे जाएंगे तो मैं बताऊंगा इसका फुल फॉर्म क्या है नहीं है। ये फाइनेंशियल इन्वेस्टमेंट एनालिसिस के नाम से इनको लॉन्च किया गया है, लेकिन है क्या ये bba है, ठीक है। bba भी मल्टीपल ऑप्शन में हो सकता है सर। अगर आप मैं bba की बात करूं तो bba जो हो सकता है एचआर में हो सकता है, bba जो है अलग-अलग ऑप्शंस में किए जा सकते हैं, हर यूनिवर्सिटी का अपने अपने ऑप्शंस है, फाइनेंस में हो सकता है। लेकिन bba एक अच्छे यूनिवर्सिटी से करोगे तभी बेनिफिट मिलेगा, ऐसा नहीं कि आपने bba कहीं से भी कर लिया।
और दिल्ली यूनिवर्सिटी की पॉप अगर मैं बात करूँ क्रेडिबिलिटी मार्केट के अंदर तो बहुत हाई है। तो दिल्ली यूनिवर्सिटी एसओएल लेके आए, रेगुलर कॉलेज में भी इनफैक्ट ये bba का कोर्स नहीं है, तो सिर्फ मान के चलिए एसओएल में आए। तो काफ़ी सारे बच्चे जो रेगुलर कॉलेज जाने की सोच रहे थे, इस प्रोस्पेक्टस, इस कोर्स को देखने के बाद उन्होंने रेगुलर कॉलेज भी ड्रॉप करने का डिसीजन ले लिया होगा मेरे हिसाब से। तो सर जर्नल कैंडिडेट, आपको पता है कि कैंडिडेट हमारे तीन हैं। कैंडिडेट क्या है हमारा? General mainly, unreserved candidate, OBC और हमारा एससी और एसटी और एक ईडब्ल्यूएस, ईडब्ल्यू या पी, पीडब्ल्यू कहते हैं इसको। तो जनरली मैं सिंपल सा आपके सामने है, मैं जनरल कैटेगरी के लिए कहूँगा कि आपके बारहवीं क्लास में पैंसठ परसेंट होने चाहिए और इक्विवेलेंट एग्जामिनेशन जो भी सिंगल है। सर bba कौन कर सकता है, ये भी एक क्वेश्चन आएगा एलिजिबिलिटी। तो सर आर्ट्स वाला बच्चा भी कर सकता है, कॉमर्स वाला बच्चा भी कर सकता है और साइंस वाला भी बच्चा कर सकता है। इसने बोला कि कैंडिडेट पैंसठ परसेंट होना चाहिए ट्वेल्थ में या इसके अलावा कोई भी ट्वेल्थ के बराबर जिसको आ, मतलब कि बोला गया है कि आपकी डिग्री, आपका सर्टिफिकेट ट्वेल्थ के इक्विवेलेंट है, तो सर कोई भी कर सकता है। रिकॉग्नाइज बोर्ड से, कोई भी यूपी बोर्ड हो, बिहार बोर्ड हो, फर्क नहीं पड़ता। लेकिन इसने बोल दिया with 60% marks mathematics subject, यानी मैथ्स के अंदर 60% तो होने मैंडेटरी कर दिए हैं। तो सर आर्ट्स के अंदर बहुत सारे बच्चों के पास मैथ्स नहीं होता, कुछ 1% मैं बोलूँगा मैथ्स ले लेते हैं, तो आर्ट्स के बच्चे तो यहाँ से एग्जिट हो जाते हैं। साइंस वाले बच्चों के लिए एक अपॉर्चुनिटी रहती है कि अगर उन्होंने रेगुलर कॉलेज में नहीं लिया, वो परेशान होते थे, BCom कर लेते थे, तो उससे बी bba कर सकते हैं वो, ठीक है। साथ के साथ बोला गया भैया ओबी और ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट के लिए 58.5% मार्क्स 12th class में इक्विवेलेंट डिग्री, और उनके लिए थोड़ा सा रिलैक्सेशन दे दिया गया मैथमेटिक्स यानी मैथ्स में। यहाँ पे अब क्वेश्चन होता है सर कॉमर्स भी दो तरीके के होते हैं, कॉमर्स एक होता है हमारा विद मैथ और एक विदाउट मैथ्स। तो सर विदाउट मैथ्स वाले बच्चे नहीं कर सकते। हाँ, बहुत सारी यूनिवर्सिटी हैं जो कि विदाउट मैथ्स के अकॉर्डिंग करने के लिए दे देते हैं। तो मैं आपसे यही कहूँगा कि आप वहाँ पे पैसे बहुत ज़्यादा खर्च होते हैं और वो आपको क्रेडिबिलिटी भी नहीं मिल पाती वहाँ पे। The candidate, इनके लिए क्या कहा गया, जो एस सी एस टी है, द कैंडिडेट पास होना चाहिए। कहता है कि the candidate have pass in twelfth class, बस पास हो जाए आप कर सकते हैं सर, और विद मैथमेटिक्स सब्जेक्ट के साथ होना चाहिए, और पीडब्ल्यूडी के साथ भी ऐसा ही है, पी डब्ल्यू डी बी के साथ ऐसा ही है, बी डी के साथ।
तो ये था हमारा एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया कि क्या क्या एलिजिबल रहेगा। इसके बाद हमें देख लेना चाहिएगा सर फीस कितनी। आप अगर एलिजिबल हो जाते हैं तो क्वेश्चन रेज होता है कि सर कितने पैसे हमें देने पड़ेंगे इसको करने के लिए। भैया आप इतना बड़ा कोर्स बता रहे हैं इसको, और मैं जनरली कहूँ फीस स्ट्रक्चर, मैं अदर यूनिवर्सिटी की भी फीस स्ट्रक्चर की मैं बात करूँगा। तो देखिए फीस स्ट्रक्चर देखिए इसका नाम एफ आई ए से प्रमोट ज़्यादा है, बच्चे कुछ गलत ना समझ लें। तो टोटल फीस आपको पंद्रह हज़ार दो सौ रुपये देना है, ये वन ईयर की फ़ी है, ये वन ईयर की फ़ी है। इसके अंदर सब कुछ जुड़ा हुआ है, आपके नोट्स हो गए, बुक हो गए, सब कुछ ईच एंड एवरीथिंग इंक्लूडेड है। साथ के साथ एग्जामिनेशन फ़ी भी इंक्लूडेड है जो कि इन्होंने बताया हुआ है। सर यही bba अगर आप, मैं सिंपल सी बात करूं, आप किसी प्राइवेट यूनिवर्सिटी से करते हो तो आपका तीन से लेके पाँच लाख रुपए तक का खर्चा आ जाता है दो साल में, तीन साल में, सॉरी, तीन से पाँच लाख का। और अगर पीजी वगैरह में रहोगे तो वो खर्चा अलग। तो यहाँ पे आपको पंद्रह हज़ार दो सौ में कराया जा रहा है। तो सबसे पहले तो अमाउंट सोचो, और अमाउंट की बात करें तो उतनी क्रेडिबिलिटी आपको नहीं मिल पाएगी जो प्राइवेट यूनिवर्सिटी के अंदर है, जितने की आपको यहाँ डीयू के अंदर मिल जाती है। ठीक है, चलिए देखते हैं आगे। ये तो था हमारा फीस स्ट्रक्चर, इसमें आपको नहीं पढ़ना कि सर ये दो हज़ार किसके हैं और ये किसके हैं, इसमें कोई लेना देना नहीं है। आगे चलते हैं सर। अब क्वेश्चन रेज होता है सर हमारा bba के अंदर सब्जेक्ट्स क्या होंगे। हमने एलिजिबिलिटी भी है, फीस भी देख लिया, आप ठान लिया है कि एडमिशन ले लें सब्जेक्ट। तो देखिए टोटल आपको सेमेस्टर वन में सेवन सब्जेक्ट पढ़ने पड़ेंगे, सात। ठीक है। अब देखिए मैंने कहा था ना फाइनेंशियल इन्वेस्टमेंट एनालिसिस पे है। हमारे bba बहुत सारे सेक्टर में हो सकते हैं, लेकिन डीयू ने सिर्फ फाइनेंशियल इन्वेस्टमेंट एनालिसिस से रिलेटेड निकाला है सिर्फ उसके। कोई सोच रहा होगा कि मैं चलो डीयू में एडमिशन ले लेता हूँ sol में, bba मेरे ब्रदर ने एचआर में एमबीए कर रखा है, वहां से हेल्प मिलेगा, bba एचआर में कर लेते हैं, और वो सीधा कूद गए और उन्होंने एडमिशन ले लिया। बाद में पता चला सर ये तो एक ही, तो sol ने लिमिटेड सेक्टर के अंदर लेके आए। ऐसा नहीं कि bba बोल दिया तो सब में bba आ गया, एमबीए बोल दिया तो सब में एमबीए आ गया, नहीं, लिमिटेड सेक्टर के अंदर लेके आए, जैसे कि सिर्फ और सिर्फ फाइनेंशियल इन्वेस्टमेंट एनालिसिस। सर ये क्या होता है सर? इसके अंदर जो इंश्योरेंस कंपनी होती है या बड़े-बड़े इन्वेस्टमेंट कंपनी होती है, वहाँ पे मल्टीनेशनल कंपनीज है, वहाँ पे जॉब अपॉर्चुनिटी बहुत ज़्यादा है। कुछ कंपनीज बोलूँ मैं, जैसे मॉर्गन स्टैनली है, जेपी मॉर्गन है, या फिर आप हमारे शेयर्स बाजार से रिलेटेड ये सारी चीज़ें, जहाँ पे आप जान सकते हो मोतीलाल ओसवाल है, ये सारे कंपनी है जो इनको हायर करते हैं आफ्टर bba.
चलिए सर, कोर्स के अंदर आपके रखे गए हैं कोर कोर्स। कोर कोर्स का मतलब है सर इस कोर में से आपको चॉइस नहीं मिलेगा, ये करना ही है, जिसमें से एक अकाउंट्स है आपका, एक इकोनॉमिक्स है और एक स्टैट्स है, ये तीन सब्जेक्ट हो गए। इसमें से कोई एक सब्जेक्ट चूज करना होगा, fundamental marketing, fundamental organisation behaviour. आपको इसके स्टडी मटेरियल जब आ जाएंगे तब चूज कर लीजिएगा, लेकिन एडमिशन तो अभी लेना है। तो आप एक बार गूगल पे जाइए, रिसर्च करिए आपको कौन सा सब्जेक्ट ठीक लगता है। बाद में अगर आपने अभी गलत चूज भी कर लिया तो बाद में सब्जेक्ट चेंज करने के लिए sol परमिशन दे देता है, आप सब्जेक्ट चेंज करा सकते हो। इसके बाद ये तो देखो कंपलसरी है, तो तीन और एक चार और एक पाँच, इसमें से कोई एक लेना है। Finance for everyone, communication in every life, तो आप सिंपल सा एक सब्जेक्ट ये ले सकते हैं जो कि कम्युनिकेशन से रिलेटेड है, बिजनेस कम्युनिकेशन, आपको थोड़ा बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगा, क्योंकि आप देखो bba कर रहे हो तो ज़्यादा से ज़्यादा प्रोस्पेक्टिव्स कहाँ कहाँ जा सकते हो, गवर्नमेंट और प्राइवेट दोनों में जा सकते हो, लेकिन गवर्नमेंट सेक्टर में के लिए तो नॉर्मल एक उनका क्राइटेरिया होता है वो फुलफिल करना पड़ेगा। प्राइवेट के अंदर आपकी कम्युनिकेशन बहुत अच्छी देखी जाती है, इसलिए ये ले लीजिए। और आपका वैल्यू एडिशन कोर्सेज उन्होंने अलग से दे रखा है, रीडिंग इंडिया फैक्ट्स इंग्लिश और भी अलग-अलग से है, तो इसमें से आपका कॉन्स्टिट्यूशनल वैल्यू एंड कोई भी आप जो भी अच्छा लगे योगा वगैरह आप ले सकते हैं। तो ये हो गए सात सब्जेक्ट। इसके बाद चलते हैं हम सर पास। कहा गया कि आपको मिनिमम कितने पास होने चाहिए। अगर आप दस नंबर का आपका देखिए ग्रेड दिया जाएगा, यहाँ पे ग्रेड दिया जाएगा, आपका पेपर जो होता है वो होता है 75 मार्क्स का, एग्जाम 75 मार्क्स का होगा, इस 75 में से 75 आते हैं तो आपको 10 ग्रेड दिया जाएगा। तो अगर आपके 10 ग्रेड पॉइंट आते हैं तो आउटस्टैंडिंग है, 9 में ए प्लस है, वेरी गुड है, बी सेवन में बी है, अबव है। मैं मेन बात कर लेता हूं कि अगर इन केस बच्चा फेल होता है तो उसके जीरो नंबर है। पास होने के लिए मिनिमम क्राइटेरिया चार पॉइंट होने जरूरी है। चार पॉइंट अगर आपके नहीं है, आपके तीन पॉइंट आ रहे हैं तो बच्चा उस सब्जेक्ट में पास नहीं माना जाएगा। ठीक है सर, आगे देखिए। अब सर इसके अंदर bba और डीयू ने इस बार क्या लेके आए थे कि आप फर्स्ट ईयर करिए सर्टिफिकेट लीजिए, सेकंड ईयर करिए आप एक डिग्री ले लीजिए, इस तरीके से इन्होंने करा हुआ था। जैसे फर्स्ट ईयर के बाद आपको क्या मिलेगा, सर्टिफिकेट मिल जाता है। अगर आप छोड़ देंगे तो, ऐसा नहीं कि फर्स्ट ईयर में भी जाइए मेरे को सर्टिफिकेट दो अब मैं फाइनल ईयर छोड़ देते हैं, तो यहाँ पे आपको डिप्लोमा नाम दे दिया है उन्होंने। तीन साल कर लीजिए तो आपको क्या मिल जाएगा सर, डिग्री मिल जाएगी तीन साल करने के बाद। चार साल कर लीजिए तो आपको ऑनर्स की डिग्री, इस तरीके से इन्होंने अलग-अलग फील्ड मैंडेटरी कर दिया था। तो सर पहले साल में आपके सात सब्जेक्ट है, सातों सब पहले साल में आपके चौदह सब्जेक्ट होंगे टोटल।
सात आपके सेमेस्टर वन, सात आपके सेमेस्टर टू। चौदह सब्जेक्ट के सभी के पॉइंट्स मिला के आपको हर पेपर में चार चार पॉइंट तो होना चाहिए ही चाहिए। सात के साथ टोटल आपके 44 पॉइंट होने मैंडेटरी हैं। अगर मान लेते हैं 43 पॉइंट हो रहे हैं तो आपको नहीं दिया जाएगा पहले ईयर का सर्टिफिकेट अगर आप छोड़ते हैं। दूसरे के लिए आपको यानी आपका 44 एक का क्राइटेरिया उन्होंने डिसाइड किया हुआ है और इस हिसाब से आपको टोटल दिया गया है। बैचलर ऑफ फील्ड आपका multi disciplinary course after the successful of completion. तो ये इस तरीके से आपके पूरे ये ईयर्स हैं। देखिए आपका सेमेस्टर वन नहीं है, ये ये ईयर के हिसाब से इन्होंने डिसाइड किया। तो सर छः साल नहीं है, ये पॉइंट दे रखे हैं आपके। ये फर्स्ट ईयर हो गया, मैं लिख देता हूँ, ये फर्स्ट ईयर के लिए है, ये सेकेंड ईयर अगर आप पास कर लेते हैं और ये थर्ड ईयर पास कर लेते हैं। उसके बाद जब आप एक्स्ट्रा करेंगे यानी आपका अलग से जब रहेगा तो उसके अंदर आपका ये माना जाएगा टू सेमेस्टर, फोर सेमेस्टर और ये सिक्स सेमेस्टर। इसके बाद ये भी सिक्स सेमेस्टर ऑनर्स वालों के बच्चों के लिए, और ये एट एट पॉइंट है जब आप एक साल एक्स्ट्रा करेंगे, जब आप एक साल एक्स्ट्रा करेंगे तो आपको 176 पॉइंट्स की रिक्वायरमेंट होगी। पॉइंट्स क्या है सर? आपने जो भी पेपर दिए उसके ऊपर पॉइंट मिल जाता है। तो अब बात कर लेते हैं हम सर जॉब की, कहाँ कहाँ जॉब मिलेगी इसके अंदर। आपने कर तो लिया सर, सब कुछ तो बता दिया, अब जॉब की भी बात कर लेते हैं। देखिए जॉब की मैं बात करूं तो आपके पास वही सारे ऑप्शंस अवेलेबल हैं जो कि नॉर्मली आपके पास पहले बीकॉम में थे। एक हो जाता है गवर्नमेंट और एक हो जाता है प्राइवेट, दो ही जॉब सेक्टर है ना आपके पास, क्योंकि मेनली आप जब चूज करोगे तो माइंड में यही रहेगा। तो गवर्नमेंट के अंदर आप कहाँ कहाँ जा सकते हैं और प्राइवेट में कहाँ कहाँ जा सकते हैं। देखिए गवर्नमेंट के अंदर आप बैंकिंग को भी चूज कर सकते हैं, गवर्नमेंट बैंक जितने भी हैं, आप रेलवे में जा सकते हैं, आप जा सकते हैं यूपीएससी में जा सकते हैं, आप एसएससी में जा सकते हैं, आप पीसीएससी में जा सकते हैं। तो ये सारे क्या है, एक गवर्नमेंट के। इनका पेपर कंडक्ट कराने का एक सिंपल सा प्रोसीजर होता है। वो प्रोसीजर होता है मैथ्स, रीजनिंग, जीके और इंग्लिश, और इनके स्टेप बाय स्टेप प्री और मेंस के तरीके से एग्जाम होता है। वो तो कोई भी बच्चा हो वो उसी के अकॉर्डिंग जाएगा। अब बात करते हैं प्राइवेट। प्राइवेट में आपके पास ढेरों सारे ऑप्शन ओपन हो जाते हैं। आप मल्टीनेशनल कंपनी में इजीली जा सकते हैं, आप फाइनेंस कंपनी में जा सकते हैं, जैसे बैंकिंग हो गया। बैंकिंग सिर्फ बैंकिंग नहीं रह गया है, उसके अंदर म्यूचुअल फंड, इंश्योरेंस ये सब भी ऐड हो गया, तो आपके पास वहां पे अपॉर्चुनिटी हो जाता है। दूसरा, आप स्टॉक मार्केट से रिलेटेड बड़ी बड़ी कंपनी, जैसे मैंने जेपी मॉर्गन, मॉर्गन स्टैनली, या फिर आप बात करें मोतीलाल ओसवाल, या फिर एंजल ब्रोकिंग, बहुत सारी कंपनी है, या फिर आप मान कर लेते हैं चोला मंडलम।
Muthoot finance, इन सभी कंपनी के अंदर भी आप जा सकते हैं जो एक अच्छे पैकेज पे जाएँगे। साथ के साथ बहुत सारी कंपनी फार्मा की कंपनी हो सकती है, यानी एनी कंपनी आपकी रिक्वायरमेंट पड़ेगी वहाँ पे पड़ सकती है इसमें जाने के लिए, ठीक है ना। तो सर अब बात करते हैं सैलरी, what about. देखिए सैलरी जो है क्राइटेरिया वो आपका पूरे साल का मैं पैकेज की बात करूँगा तो पाँच लाख रुपए से लेके दस लाख रुपए तक आपका स्टार्टिंग पैकेज लग सकता है। और सिंपल सी बात करूँ ना तो सैलरी डिपेंड करता है आप किस ऑर्गेनाइजेशन में जा रहे हो। आप मेरे पास मान लेते हैं मेरे पास कोई जॉब मांगने के लिए आता है तो मैं तो बोलूँगा भैया मेरे पास तो ज़्यादा सैलरी देने की कैपेसिटी है नहीं, मैं तो आपको पाँच हज़ार ही दे पाऊँगा। लेकिन आप वही चले जाते हो एक बड़ी कंपनी में चले जाते हो एमएनसीज में, मान लेते हैं कि एमएनसीज कंपनी का मतलब जिसके बहुत सारे ब्रांचेस हैं, आप चले गए जेपी मॉर्गन में तो वहाँ पे क्या बोला गया सर जेपी मॉर्गन में गए तो वहाँ पे आपको लाख रुपए महीने की भी सैलरी मिल सकती है। IT company में भी आप जा सकते हैं वहाँ पे, तो इनके फाइनेंस वाले सेक्टर में जा सकते हैं। तो ये हमारा सारा का सारा क्या है जॉब क्राइटेरिया। तो होपफुली आपको समझ में आया होगा अबाउट bba. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, मैं बीएमएस के लिए लेके आऊँगा नेक्स्ट वीडियो। कमेंट करिएगा किन किन बच्चों को बीएमएस के बारे में भी जानना है, और b.com और b.com प्रोग्राम के लिए तो बहुत पहले से आपको जानकारी होगी। तो थैंक यू सो मच, मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो थोड़ी लंबी हो गई है लेकिन सारी जानकारी देनी जरूरी थी।